प्यारे बच्चों, झारखंड डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा चार के पर्यावरण अध्ययन के पाठ ग्यारह पौधों की दुनिया के बारे में चर्चा करेंगे एवं कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों, विषय वस्तुओं को समझने का प्रयास करेंगे। आइए शुरू करते हैं एक परियोजना कार्य से, जो पाठ के प्रारंभ में दी गई है। आपको दो गमले लेने हैं। दोनों गमलों में एक एक पौधा लगाना है और एक पौधे में प्रतिदिन आपको पानी डालना है और दूसरे में पानी नहीं डालना है। एक सप्ताह के बाद आपको क्या करना है? दोनों पौधों का अवलोकन करना है। अरे, यह क्या? बिना पानी वाले गमले का पौधा तो मुरझा गया। बिना पानी वाले गमले का पौधा मुरझा जाएगा क्योंकि पौधों को जीवित रहने एवं अपने सभी कार्य करने के लिए पानी की आवश्यकता होती है। अच्छा बच्चों, तो क्या आप बता सकते हैं पौधों में पानी कैसे पहुंचता है? हम्म, जड़ द्वारा। पौधे जड़ों के द्वारा मिट्टी में से पानी और खनिज पदार्थ प्राप्त करते हैं। पाठ में आगे राजू का बगीचा के बारे में बताया गया है। उसके बगीचे से पहले चलिए मैं आपको एक बगीचे की सैर कराती हूँ।
हेलो,
नमस्ते।
आपका नाम क्या है?
मेरा नाम अवाया प्रकाश है।
ओ, अभया प्रकाश, बहुत ही प्यारा नाम है। बेटा, ये आपका क्या है? ये ये खेत आपका है?
नहीं, ये हमारा बारी है।
बारी है? अच्छा, आप लोग इसमें क्या लगाते हो?
हम लोग यहाँ सब्ज़ियाँ लगाते हैं।
क्या क्या लगाए हो?
मटर, ये देखिए ये देखिए, अभी इसमें मटर आने वाले हैं।
दिखाओ दिखाओ मटर,
अभी हम लोग ज़मीन से आलू निकाले और ज़मीन में मूली भी है।
दिखाओ दिखाओ मूली दिखाओ। अभया, ये क्या है?
ये पालक है।
ये पालक है? हरी हरी पालक है ना?
हाँ।
अच्छा अभया, अब हमें क्या दिखा रहे हो? अभी आप किसके, किस क्यारी के पास खड़े हो? इसमें क्या लगा हुआ है? वो धनिया लगा हुआ है। धनिया के क्या करते हो आप?
चटनी बनाते हैं।
चटनी?
हाँ।
चलो, और मुझे दिखाओ तो ये ये आपके धनिया के बाद ये क्या लगा हुआ है? ये सारे क्या हैं?
ये गाजर है।
ये गाजर के हैं? वेरी गुड। अभया, अब आप किस पौधे के पास बैठे हो?
ये टमाटर है।
दिखाइए।
ये देखिए।
हाँ, अभी तो ये हरा है, लेकिन कुछ दिन में ये लाल हो जाएगा, पक जाएगा, है ना?
पक जाएगा। हाँ।
और इस क्यारी में क्या लगा हुआ है?
ये प्याज है।
किसने लगाया इस प्याज को?
पापा, मैंने, भैया और माँ ने।
वाह अभया, और ये कौन सा पौधा है?
ये हरा हरा, ये हरी हरी बीन्स हैं।
अभया, आप क्या कर रहे हो?
बीट उखाड़ रहे हैं।
बीट? वाह मैंने पहली बार देखा ये बीट। उखाड़ के दिखाओ।
ज़ोर से उठा उठा ज़ोर से उठा खड़ा होकर उठा।
उखाड़िए उखाड़िए। दिखाइए दिखाइए। वाह वाह ये तो बहुत सुंदर बीट रूट निकला है। इसे हम सलाद के तौर पर खाते हैं, है ना?
हाँ
हाँ, और ये क्या है?
ये मूली है।
ये भी ज़मीन के अंदर आता है ना, उखाड़िए।
ओके।
वाह आप तो एक बार में उखाड़ दिए। अभया, अब आप किस पौधों के पास खड़े हैं?
ये फूल गोभी है।
कहाँ दिखाइए।
ये देखिए,
वाह बहुत सुंदर सा फूल गोभी उगा है आपका। अभया, ये क्या है?
ये बैगन है।
दिखाइए।
ये देखिए,
कौन सा कलर है ये?
पर्पल।
Very good.
आशा है आपको अभया की बाड़ी पसंद आई हो। आप भी अपने आसपास के पेड़ पौधों का अवलोकन करें। चलिए अब आगे राजू के बगीचे को जानते हैं। रविवार का दिन था। राजू अपने घर के बगीचे में गया। राजू के पिताजी पौधों को पानी दे रहे थे। पिताजी ने राजू से घास को मिट्टी से निकालकर एक जगह इकट्ठा करने को कहा, पर राजू घास को आसानी से निकाल नहीं पा रहा था। घास खींचने में उसके हाथ दुखने लगे। राजू ने खुरपी से खोदकर घास निकाली। उसकी नज़र मूलियों पर पड़ी। उसे याद आया कि माँ ने कुछ मूलियाँ मंगवाई हैं। राजू ने कुछ मूलियाँ उखाड़ी। फिर उसने सोचा, क्या ये भी जड़ें हैं? अचानक तेज आंधी आई और बारिश होने लगी। वे घर की ओर भागे। वे अभी घर पहुँच ही रहे थे कि अचानक आँगन में खड़े नीम का पेड़ ज़ोर ज़ोर से हिलने लगा। घर पहुंचकर राजू ने माँ को मूली दी। पिताजी बोले, पौधे सूख रहे थे, अच्छा हुआ बारिश हो गई, अब हमें पौधों को पानी देने की ज़रूरत नहीं है। तो बच्चों, अभी हमने राजू के बगीचे में तीन प्रकार के पौधों एवं उसके जड़ों को देखा। घास, जिसमें कोई मुख्य जड़ नहीं होती, इसके सभी जड़ें समान आकार के होते हैं और गुच्छों में पाए जाते हैं। इसकी वजह से राजू को इसे निकालने में भी परेशानी हुई। मूली, जो कि एक कंद है और यह खुद एक जड़ है, जिसमें मुख्य जड़ आप आसानी से देख सकते हैं। फिर हमने देखा नीम का पेड़। नीम का पेड़ तेज हवा में भी नहीं गिरा। कारण क्या था? क्योंकि इसकी जो जड़ें हैं वह बहुत गहरी ज़मीन के अंदर है। बच्चों, आपने अभया का भी बगीचा देखा और राजू का भी बगीचा देख लिया, तो अब आपको सोचना है और इन प्रश्नों के उत्तर प्राप्त करने हैं। आशा है आप इन सभी प्रश्नों का उत्तर दे पाएंगे।
आइए अब आगे बढ़ते हैं। आपको कुछ चित्र दिखाई दे रहे होंगे। आपको पता करना है कि इन सब्जियों में कौन सा जड़ है और कौन सा जड़ नहीं है। सब्जियां जो जड़ हैं वे हैं गाजर, मूली, शकरकंद, चुकंदर। और सब्जियां जो जड़ नहीं हैं वे है बैगन, आलू। अच्छा बच्चों, आपको लगता होगा आलू तो ज़मीन के अंदर है तो ये जड़ हुए, पर आलू भूमिगत तना यानी अंडरग्राउंड स्टेम है, जिसके बारे में विस्तार पूर्वक आप अगली कक्षा में पढ़ेंगे। चलिए, इसके अलावा टमाटर, बंद गोभी, मिर्च, ये सभी जड़ नहीं हैं। पाठ में अब हम आगे बढ़ते हैं। पृष्ठ संख्या साठ में कुछ प्रश्न किए गए हैं, आइए उनके उत्तर प्राप्त करें। इनके उत्तर अपने अपने हो सकते हैं, आप कुछ भी इसमें जो आप अपने आसपास देखते हैं वह लिख सकते हो। तो पहला प्रश्न है कि अधिक गहरी जड़ों वाले पौधों के नाम बताएं। तो मैंने सिर्फ तीन पेड़ों के नाम लिखे हैं, आम, बरगद, नीम। दूसरा प्रश्न है, कम गहरी जड़ों वाले पेड़ पौधों के नाम लिखें। आप देख सकते हैं कम गहरी जड़ों वाले पौधे पालक, सरसों, गाजर। नेक्स्ट है, मुरझाए हुए पौधों को पानी देने से उनकी पत्तियां फिर से हरी क्यों हो जाती है? तो पौधों को अपने सभी कार्य करने के लिए पानी की आवश्यकता होती है, इसलिए अगर हम पानी डालते हैं तो वो फिर से हरी भरी हो जाती है। अगला प्रश्न है, क्या आपने कोई बड़ा पेड़ गिरा हुआ देखा है या क्यों गिरा होगा? तो आपके जवाब अलग-अलग हो सकते हैं। या आंधी तूफान से गिरा होगा या बाढ़ से गिरा होगा। अब आप बताइए कि कुछ ऐसे पौधे को आप जानते हैं जिनके जड़ें खाई जाती हैं? इसकी चर्चा पहले भी हो चुकी है, जैसे चुकंदर, शकरकंद, मूली, गाजर, जड़ें हम खाते हैं। आगे प्रश्न है, क्या कुछ ऐसे पौधे हैं जिन्हें कम पानी की आवश्यकता होती है? तो आप देख सकते हैं कुछ कटीली पौधे जैसे कैक्टस, धतूरा, वेगनवेलिया, ये कुछ कटीली पौधे हैं जिन्हें कम पानी की आवश्यकता होती है। इस प्रश्न से याद आया, चलिए आपको एक विशेष जानकारी देते हैं। क्या आप जानते हैं ऑस्ट्रेलिया का रेगिस्तानी ओक या डेजर्ट ओक पेड़ के बारे में? ऑस्ट्रेलिया में एक पेड़ पाया जाता है जिसका नाम है रेगिस्तानी ओक। इसकी ऊंचाई आपकी क्लास की दीवार के लगभग होती है और पत्तियां बहुत ही कम। और पता है आपको, इसकी जड़ें ज़मीन के अंदर बहुत ही गहराई तक जाती है जब तक कि इसको पानी ना मिल जाए। और यह पेड़ पानी को अपने तने में जमा कर लेता है। और इस इलाके के लोगों को जब पानी नहीं मिलता है तो वहाँ के लोग तने के अंदर पतला सा पाइप डालकर पानी निकालते हैं। है ना बच्चों, ये अनोखी बात।
तो बच्चों, इस वीडियो में हमने सीखा सभी पौधों के लिए पानी आवश्यक है। पौधों की जड़ का उपयोग खाने में भी होता है और हमारे आसपास कुछ अधिक गहरे जड़ वाले पेड़ पौधे हैं और कुछ कम गहरे जड़ वाले पेड़ पौधे हैं। आगे आने वाले वीडियो में हम फूल के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।